दोस्तों, अगर आपने भी मेरी तरह कल शाम को सवा सात के आसपास अपने टीवीज ऑन किए और पावर प्ले के अंदर South Africa का स्कोर देखकर कहा, अरे बाबा, ये मैच जोहानिसबर्ग कब शिफ्ट हो गया? तो मैं आपके भावनाओं को समझ सकता हूं। स्कोर देखकर ऐसा लगा कि इंडियन टीम के बॉलर्स ऑस्ट्रेलिया के साथ एनएच एट पे सीरीज खेल के सीधे वॉन्डरर्स पहुंच गए। क्या स्पाइसी पिच बनाई त्रिवेंद्रम वालों ने और उसके ऊपर क्या शातिर गेंदबाजी करी Arshdeep Singh और Deepak Chahar की जोड़ी ने। एक पे एक, एक पे दो, आठ पे तीन, आठ पे चार और फिर नौ पे पांच। ये पहले के चार विकेट्स एक के साथ एक फ्री ऐसे आए जैसे अर्जुन कपूर रणवीर सिंह के साथ फ्री में आते हैं। वैसे ये अच्छा तरीका है इंडियन टीम को अपनी आखिरी ओवर्स की समस्या को दूर करने की, मैच पावर प्ले के अंदर ही खत्म कर दो, है ना। बट जोक्स अपार्ट, अर्शदीप और चाहर की स्विंग और सीम बॉलिंग ने जो South Africa बल्लेबाजों के पसीने छोड़े कल, ओए होए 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 होए, मैं तो ये देखकर सोच रहा था कि यहां अगर पावर प्ले के किंग भुवनेश्वर कुमार कल होते तो मौज कराते एक बार फिर से, क्योंकि ऑलरेडी इस साल तीन बार भुवी ने पहले छह ओवर के अंदर अच्छी खासी टीमों की हालत खराब कर दी। इसी टीम को कटक में जब उन्होंने चार विकेट लिए केवल तेरह रन देकर, और फिर हाल ही के एशिया कप के अंदर जब भुवी ने पाकिस्तान के चार विकेट जल्दी चटकाए और अफगानिस्तान के खिलाफ जब चुटकी में उन्होंने पांच विकेट अपने पॉकेट में डाले। दोस्तों, कल बॉलर्स की सफलता में पिच का बहुत बड़ा हाथ था, क्योंकि उसमें उछाल था, सीम थी और फिर हल्की सी मॉइस्चर के कारण स्विंग भी थी हवा में। वैसे देखा जाए तो मोर देन शार्प सीम और swing, it was an inconsistent bounce that made South Africa's batsmen uncomfortable and then unsure of what to do. पहले के पांच विकेट अगर आप देखेंगे तो सिर्फ टेम्बा बवूमा और डेविड मिलर को शानदार गेंदें मिली। डिकॉक, रूसो और स्टब्स ने खराब शॉट्स खेले, खासकर स्टब्स जो खड़े-खड़े डीप पॉइंट के फील्डर को कैच दे गए। नौ पे पांच के बाद ऐसा लग रहा था कि South Africa पचास तक नहीं पहुंचेगी, मगर केशव महाराज ने बढ़िया पारी खेली और वेन पार्नेल ने भी अच्छी फाइट बैक दी और टीम का स्कोर जहां पहुंचा एक सौ छह तक। अच्छा, इस ड्रामे के बीच एक पुराने मैथ्स टीचर का मैसेज आया मुझे, जो cricket के बहुत शौकीन है, और उन्होंने पूछा कि क्या World Cup में यही बॉलर्स खिलाने चाहिए और जिन्हें रेस्ट दिया है क्या उन्हें परमानेंट रेस्ट दे दें। मैं उनकी फीलिंग समझ सकता हूं, क्योंकि दोस्तों अभी ऑस्ट्रेलिया सीरीज में भुवनेश्वर कुमार और जसप्रीत बुमराह पिटे और फिर कुछ समय से चहल की बॉलिंग में वो पुरानी बात नहीं आ रही। मेरा यह मानना है दोस्तों कि Arshdeep Singh को हर मैच खेलना चाहिए इस पूरे साल में। अगर आप मेरे वीडियोस देख चुके हैं इस चैनल पर तो आपको ये बात मालूम होगी। और हर्षल पटेल की जगह अब नहीं बनती जब अर्शदीप इस साल के सबसे सफल इंडियन बॉलर हैं आखिरी के पांच ओवर में, और फिर जब वो कल जैसा प्रदर्शन दे सकते हैं तो और क्या ही कहना इनके बारे में। आज के समय टीम शीट पे पहले बॉलर Arshdeep Singh ही होंगे।
मगर जितनी खराब बुमराह की बॉलिंग रही ऑस्ट्रेलिया के साथ दो मैच में और जितनी खराब भुवनेश्वर कुमार की डेथ ओवर्स परफॉर्मेंस रही है, मैं फिर भी मानता हूं कि ऑस्ट्रेलिया में दोनों बॉलर्स चलेंगे। चाहर तो वैसे भी रिजर्व में है, जो कि अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। तो World Cup को देखकर मैं कहूंगा कि अर्शदीप, भुवनेश्वर और बुमराह हमारे टॉप थ्री पेस बॉलर्स हैं, लिख के लीजिए। हार्दिक पांड्या भी वापस आएंगे, अक्षर पटेल तो गजब फॉर्म में है ही, और फिर अश्विन और चहल में से एक तो खेलेगा ऑस्ट्रेलिया में। अब चलिए वापस मैच पे आते हैं। जितना भी मजा आया भारतीय पेस बॉलर्स को जल्दी से विकेट लेने में, और बहुत मजा आया, मैं तो ये कहूंगा कि ऑस्ट्रेलिया जाने से पहले ऐसी विकेट बनाकर ज्यादा फायदा नहीं होगी टीम की। हाँ, आप कह सकते हो कि बॉलर्स का मनोबल बढ़ाने के लिए विकेट बहुत जरूरी है, अच्छी बात है, पर दोस्तों जब आपको ऑस्ट्रेलिया में ऐसी पिचेस नहीं मिलेंगे तो क्या फायदा। और फिर kl राहुल के सोचिए, जिन्हें खामखा ऐसा खौफनाक स्पेल का सामना करना पड़ा। 107 की टारगेट अंत में आसान दिखता है स्कोर कार्ड पे, मगर रबाडा और नोकिया ने रोहित और कोहली और राहुल को परेशान किया। ये तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था इंडिया की बॉलिंग देखकर, क्योंकि रबाडा और नोकिया के पास हाइट है और पेस है। रोहित को टेस्ट मैच लेंथ की गेंद मिली और डक पे निकले, और कोहली डॉट बॉल से फ्रस्ट्रेट होकर एक खराब शॉट खेले ऑफ के बाहर। पावर प्ले में सिर्फ 17 रन बना सकी इंडिया, इतना प्रेशर बिल्ड किया रबाडा और नोकिया ने। राहुल तो वैसे अपने आप को सेट करना प्रेफर करते हैं, तो उन्होंने रबाडा और नोकिया के स्पेल को बहुत सावधानी से खेला। मैच के पहले हिस्से में ऐसे ही कंडीशन South Africa के बैट्समैन एक के बाद एक निकलते रहना, तो राहुल का टिके रहना जरूरी था। मगर न जाने क्यों मुझे उनकी बैटिंग देखकर अभी भी थोड़ी फिक्र हो रही है, क्योंकि जिस तरह से सातवें ओवर में आकर सूर्य कुमार यादव एक बार फिर से दोस्तों तेजी से चल पड़े, तो राहुल की स्कोरिंग थोड़ी टेस्ट मैच टाइप लगी। बट ठीक है, उन्होंने बहुत टफ सिचुएशन में अपना झंडा गाड़ा और फिर जब थोड़ी कॉन्फिडेंस आई उनकी बैटिंग में, तो राहुल भी चौके चक्के लगाने लगे और छप्पन गेंदों में दोस्तों इक्यावन बनाकर नॉट आउट रहे। खास चीज नॉट आउट. अब सूर्या तो सूर्या हैं और 33 पे 50 बनाए उन्होंने। सोचिए जरा दोस्तों, जिस मैच में सामने की टीम 9 पे 5 थी और भारत 17 पे 2, सूर्य ने 50 मारे एक सौ इक्यावन की स्ट्राइक रेट से। ऐसे नहीं पहुंचे वो टी ट्वेंटी रैंकिंग्स के दूसरे स्थान पर। और आपको बता दूं कि सूर्या इस साल के लीडिंग रन गेटर हैं इस फॉर्मेट में 732 के साथ 180 की स्ट्राइक रेट से। क्या कमाल के प्लेयर हैं सूर्या, इंडिया का बेस्ट टी ट्वेंटी बैट्समैन मेरे हिसाब से। इंडिया मैच जीती 8 विकेट से और सीरीज में 1-0 की लीड है। Now let's see what happens Sunday के मैच पे। जरूर आप जुड़े रहिए इस चैनल से और लाइक, शेयर और subscribe जरूर कीजिएगा। जय हिंद।